इस वक्त मैं मदन शर्मा के घर के बाहर खड़ा हूं। आपको बता दें कि कल मदन शर्मा को दोपहर के समय करीब आठ से दस शिवसैनिकों ने उनके ऊपर अटैक किया था। यह अटैक इसलिए किया गया था क्योंकि मदन शर्मा ने उद्धव ठाकरे का एक कार्टून व्हाट्सएप के ग्रुप में डाला था। इस कार्टून में उद्धव ठाकरे, शरद पवार और सोनिया गांधी के सामने नतमस्तक होकर खड़े हुए हैं। इसी को लेकर कुछ शिवसैनिकों ने या जो है मदन शर्मा को पहले फ़ोन पर धमकी दी और फिर करीब 12 बजे के आसपास वो गेट पर आए। यहाँ से इंटरकॉम के जरिए फ़ोन किया गया और फिर वसंत प्राइड नामक इमारत की पांचवी मंजिल पर रहने वाले मदन शर्मा नीचे आए, जिसके बाद उन्हें दौड़ाकर मारा गया। और आगे जो एक सीसीटीवी दिखाऊंगा मैं आपको, उस सीसीटीवी में ये पूरी घटना जो है कैद हुई है। आपको सीसीटीवी दिखा दें, उस तरफ है वो सीसीटीवी में सारी घटना कैद हुई। और जब ये मामला सामने आया, मीडिया में आया, तब जाकर पुलिस ने कार्रवाई की, जिसमें शाखा प्रमुख कदम, इसके अलावा करीब पांच अन्य शिवसैनिक को फिलहाल पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इनके ऊपर कार्रवाई की जा रही है। लेकिन सबसे बड़ा शर्मनाक बात यह है कि जिस पार्टी की नींव ही कार्टून पर रखी गई हो, जिस पार्टी का सुप्रीम लीडर यानी कि बाला साहेब ठाकरे खुद कार्टून बनाकर उन्होंने इतनी बड़ी ऊंचाई हासिल की, महाराष्ट्र के बड़े नेता बने, देश के बड़े नेता बने, ऐसे ही कार्टून बनाकर उन्होंने प्रसिद्धि हासिल की। लेकिन जब उसी उन्हीं के परिवार पर जब कार्टून बनता है तो उनकी पार्टी के लोग गुंडागर्दी पर उतर आते हैं, मारपीट पर उतर आते हैं, छोटी सी बात भी सहन नहीं कर पाते। और यकीन मानिए कि जिस तरह से कंगना रनौत लगातार शिवसेना और संजय राउत, उद्धव ठाकरे के खिलाफ मुखर होकर बात कर रही हैं, अगर उन्हें सुरक्षा प्रदान नहीं की गई होती तो शायद उनके साथ भी इस तरह के हादसे हो सकते थे। बहरहाल कार्रवाई चल रही है, लगातार सरकार और पार्टी की आलोचना हो रही है। चौतरफा अगर हम बात करें, चाहे आम जनता हो, चाहे पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे विरोधी पक्ष हो, हर कोई इस बात की निंदा कर रहा है। फिलहाल छः लोगों की गिरफ्तारी हुई है जिन पर कार्रवाई हो रही है और ऐसे जो और लोग फरार हैं उनकी तलाश की जा रही है। कैमरा पर्सन जतिन बांद्रे के साथ अश्विन पांडे, TV nine Bharatvarsh, Mumbai.
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ TV 9 Bharatvarsh पर।